तो हेलो फ्रेंड्स, welcome back. कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं, बढ़िया हैं, फर्स्ट क्लास है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि Google map पे अपने घर का location, अपने office का location या फिर अपने किसी भी शॉप का location कैसे डालें। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। अगर अभी तक आपने अपने शॉप का या office का या घर का location अपडेट नहीं किया है Google map पे तो दोस्तों बहुत पीछे हैं, लेकिन दोस्तों कोई बात नहीं, आज आप अपने घर का location, अपने office का location अपडेट कर दें। यहाँ दोस्तों इससे फ़ायदा ये है कि आपके घर तक, आपके office तक, आपके शॉप तक किसी को भी आने में आसानी होगी। आपके घर, आपके office कोई भी आसानी से Google map के थ्रू आपके घर पहुंच जाएगा। तो दोस्तों आप कहीं भी है, दुनिया के किसी भी कोने में है, आपका घर इंडिया है, बांग्लादेश है, पाकिस्तान है या अदर किसी कंट्री में घर है, तो दोस्तों आप वहां बैठ के भी अपने घर का location अपडेट कर सकते हैं। या दोस्तों इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको उस जगह पे रहना ज़रूरी है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप कहीं से भी अपने घर का, अपने शॉप का, अपने मॉल का या फिर अपने office का location अपडेट कर सकते हैं Google map पे। तो चलिए दोस्तों दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने के पहले हमारे चैनल पे आप नए हैं, पहली बार आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, SUBSCRIBE कर दें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए दोस्तों चलते हैं फ़ोन के होम स्क्रीन पे। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ जाए और आप Google प्ले स्टोर से एक ऐप इंस्टॉल कर ले। तो चलिए चलते हैं Google प्ले स्टोर में। यहाँ पे आप सर्च कर ले Google map. दोस्तों लगभग फ़ोन में Google map का एप्लीकेशन होता ही है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है दोस्तों आपको ये बात नहीं, आप Google प्ले स्टोर पर जाके Google map सर्च करें और इसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लें। ओपन करते ही दोस्तों आप इसे लॉगिन कर लें अपनी ईमेल आईडी से। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ देखिएगा कॉन्ट्रीब्यूट, जो कि चौथा ऑप्शन है, चौथा नंबर पे है कॉन्ट्रीब्यूट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कंट्रीब्यूट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सबसे ऊपर की तरफ आपको दिख रहे होंगे चार ऑप्शन, जिसमें सेकंड वाला है ऐड पैलेस। जहाँ दोस्तों ऐड पैलेस पे आपको क्लिक कर देना है। ऐड पैलेस पे क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको दिख रहा है पैलेस नेम, जहाँ दोस्तों यानी अगर आपका घर का है, स्कूल का है, office का है या हॉस्पिटल का, इस तरीके से जो भी है आपको उसका नाम डालना है जिस नाम से आप सर्चिंग में डालना चाहते हैं। चलिए मेरे घर का है इसलिए मैं यहाँ पे my home कर दूँगा। एग्जाम्पल के लिए आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आप अपना नाम भी डाल सकते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। तो यह हो गया my home. उसके बाद दोस्तों आपको दिखेगा कैटेगरी। कैटेगरी का मतलब ये है दोस्तों आपका स्कूल है, उसके बाद office है या फिर इसे या सर्विस सेंटर है, शॉपिंग मॉल है या फिर होटल है। दोस्तों आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर ले। तो मैंने होम सर्च किया है, होम अपडेट करना चाहते हैं हम, तो दोस्तों यहाँ पर रेसिडेंशियल दिख रहा होगा, हम इसे रेसिडेंशियल पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा हाउसिंग सोसाइटी, इस पर भी हमको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा address. यहाँ दोस्तों यहाँ पे आप अपना address ध्यान से डालें, जो कि लोकल address जो है आपका वो यहाँ पे डाल देते। तो आइए दोस्तों यहाँ पे हम अपना घर का address डाल देते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपना address डाल दिया है। उसके बाद आपको दिखेगा दोस्तों एडिट मैप location. यहाँ दोस्तों आपको यहाँ पे एडिट मैप पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देख लेना है, यहाँ पे जो आपने address वहाँ पे नोट किया है, जो लिखा है आपने address, उस हिसाब से आपके सामने आपका जो location है वो खुल के आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप अपने घर पे, अपने शॉप पे, अपने मॉल पे या फिर अपने स्कूल पे या हॉस्पिटल पे मार्क कर दें। जहाँ पे भी आपको वो पैलेस दिखता है उस पर आप मार्क कर दें। तो चलिए मेरा यहाँ पे ये दिख रहा है, ये आपको दिख रहा होगा रेड वाला एरो, इस पर आपको बिल्कुल मिला देना है। यहाँ पे मेरा घर है तो यहाँ पे हम इसे कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों ऊपर की तरफ मार्क करती है दोस्तों, ऊपर की तरफ आपको देखिएगा ओके, ओके पे आपको क्लिक कर देना। ओके पे क्लिक करती है दोस्तों, इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट हो गया है आपका location, आपके घर का, आपके office का, आपने जो भी यहाँ पे सेलेक्ट किया है वो यहाँ पे हो जाएगा सेलेक्ट। उसके बाद दोस्तों आपको दिखेगा एड मोर डिटेल, यानी ये मैंने घर का है इसलिए मुझे डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने office का डाला है, हॉस्पिटल का डाला है या फिर आप किसी चीज़ का डाला है आपने जो कि पब्लिकली आप यूज़ करना चाहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालना चाहते हैं। अगर आपने शॉप का डाला है तो वेबसाइट भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास वेबसाइट है, ओपनिंग डेट भी डाल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे कई सारी चीज़ें हैं, यहाँ तक कि फ़ोटो भी आप अपलोड कर सकते हैं आप अपनी शॉप का, अपने मॉल का या फिर हॉस्पिटल का या स्कूल का, इस तरीके से कई सारी चीज़ें आप डाल सकते हैं यहाँ पे अगर आपका प्रोफेशनल है तो। नहीं अगर घर का है तो कोई ज़रूरत नहीं डालने की, ये मेरे घर का है इसलिए मुझे डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपली करना क्या है, नीचे की तरफ सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों आपका location Google map पे अपडेट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, thank you for sharing and helping other on Google map. दोस्तों फाइनली जो मेरा location अपडेट हो चुका है मेरे घर का Google पे, ये आपको दोस्तों लगभग 24 से 36 घंटे में वेरीफाई करेगा Google. उसके बाद ये दोस्तों आपको ईमेल कर देगा। ईमेल करते ही समझो आपका location अपडेट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों 24 से 36 घंटे के बाद आप Google map पे जाकर आपने जो अपना नाम डाला था वो नाम डालें और उसके बाद दोस्तों आपका location आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए और हाँ दोस्तों SUBSCRIBE ज़रूर करें।